जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी के सामने अर्धवार्षिक परीक्षा 2024 कक्षा 10 गणित का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर लेकर के आ चुका हूं। और ये पेपर मेरे पास स्टूडेंट ने शेयर किया है, जिसका मैंने प्रिंट निकाल लिया है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पेपर है दोस्तों, इसलिए पूरे पेपर को आप देख करके जाइएगा और पूरा पेपर मैं सॉल्व भी कराने वाला हूँ एक एक प्रश्न, ताकि आपका रिवीजन भी हो जाएगा और कैसे क्या प्रश्न करने हैं आपको तरीका भी पता चल जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और इस पूरे पेपर को हल करते हैं, कैसे क्या प्रश्न इस पेपर में है पूरा देख करके जाइएगा। देखिए पूर्णांक सत्तर का दिया गया है, समय तीन घंटे दिए गए हैं, कक्षा दस गणित का है, अर्धवार्षिक परीक्षा 2024 एकदम नया पेपर है। देखिए प्रश्न पत्र दो खंडों में विभक्त है। खंड आ में बहुविकल्पीय प्रश्न है जिसका उत्तर ओ एम आर में देना है और प्रत्येक प्रश्न के अंक उसके सम्मुख अंकित हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिएगा बीस अंक के बहुविकल्पी प्रश्न है तो उसके सामने बीस लिखा हुआ है। अब यहाँ पे पहला प्रश्न देखें, यदि सेक ए बराबर दो तो ए का मान क्या होगा। देखिए बहुत सिंपल है, आपको बोल रहा है सेक ए बराबर दो दिया है, तो देखिए सेक ए और दो को आप क्या लिख सकते हैं। देखिए कॉस में कॉस में वैल्यू होती है सिक्सटी डिग्री बराबर क्या होता है वन बाई टू, तो सेक सिक्सटी बराबर क्या होगा टू, तो इसको टू की जगह पे क्या लिख सकते हैं, सेक सिक्सटी डिग्री लिख सकते हैं। अब देखिए तुलना करेंगे तो सेक सेक के बराबर और ए किसके बराबर होगा सिक्सटी डिग्री के, तो आपको ये मिल जाएगा सिक्सटी डिग्री। तो पहला आंसर क्या होगा सिक्सटी डिग्री। दूसरा देखिए, वृत्त पर स्थित बिंदु से खींची गई रेखा तथा संगत त्रिज्या के बीच कोण, यानी देखिए ये कोई वृत्त है, चलिए भाई वृत्त बना लेते हैं, ये लो वृत्त हो गया। कह रहा है वृत्त पर स्थित किसी बिंदु से खींची गई रेखा, ये बिंदु है, ठीक है, और इससे हमने एक रेखा खींच दिया, ठीक ऐसे रेखा खींच दिया, रेखा तथा संगत त्रिज्या, त्रिज्या इसकी ये हो गई, इन दोनों के बीच कौन सा कोण है, हमेशा 90 डिग्री कोण होता है, ठीक है, तो कौन सा सही होगा, समकोण होता है, ठीक है। देखिए तीसरा प्रश्न है, यदि छब्बीस एक सौ छप्पन तथा छब्बीस एक सौ छप्पन का लासा एक सौ छप्पन है तो मासा का मान क्या होगा। आप जानते हैं लासा और मासा का गुणनफल जो है वो संख्याओं के गुणनफल के बराबर होता है। इन छब्बीस गुणे एक सौ छप्पन जो है वो किसके इक्वल होगा, लासा गुणे लासा गुणे मासा के, ऐसा ही तो होता है ना। तो लासा हमको दिया गया है, लासा की जगह पे एक सौ छप्पन लिख देंगे तो छब्बीस गुणे एक सौ छप्पन बराबर एक सौ छप्पन गुणे मासा, ऐसे ही तो होगा। एक सौ छप्पन से एक सौ छप्पन कट गया, मासा आपको मिल गया छब्बीस, मासा क्या मिल गया एक सौ छब्बीस, ये सॉरी छब्बीस, ऑप्शन बा आपका करेक्ट होगा। देखिए चौथा प्रश्न है, <coughs> सॉरी दोस्तों, देखिए चौथा प्रश्न, दस सेंटीमीटर भुजा वाले दो घनों के सिरों को जोड़ा जाता है। दस सेंटीमीटर भुजा वाले दो घनों के सिरों को जोड़ा जाता है, तब इस प्रकार प्राप्त घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा? तो इस प्रकार देखिए, मैं थोड़ा आपको चित्र बनाने की कोशिश करता हूँ समझा के। जैसे देखिए, एक ये घनाभ है, ठीक, छोटा सा घनाभ मैं बना लेता हूँ और आपको, सॉरी, घन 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 की बात हो रही, दो घनों को जोड़ा जा रहा है, घनाभ को नहीं जोड़ा जा रहा है, तो मैं घन बना लेता हूँ, ये देखिए। और आप घन की विशेषता जानते हैं कि इसकी सभी भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं। तो 10 सेंटीमीटर इसकी एक भुजा है तो सब भुजाएं कितनी हैं, 10 सेंटीमीटर। अब बोल रहा है दो घनों को जोड़ा जा रहा है, तो इसी में दो घन बना लेंगे तो ये और ऐसे बढ़ जाएगा, है ना। इसमें जब दो घन आप बनाएंगे तो ये ऐसे हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। चित्र अगर गलत बने तो कोई दिक्कत नहीं, आप लोग उसको समझ लीजिएगा, ठीक है। ऐसे ये दो घन हो जाएंगे तो इसमें क्या बदलेगा, केवल इसकी लंबाई बदल जाएगी। 10 की बजाय लंबाई इसकी कितनी हो जाएगी, 20 सेंटीमीटर। बाकी चौड़ाई भी इसकी उतनी ही रहेगी 10, और ऊंचाई भी इसकी कितनी रहेगी, 10 रहेगी। चौड़ाई और ऊंचाई सेम रहेंगे। तो देखिएगा एल आपको कितना मिल जाएगा 20, बी आपको कितना मिल जाएगा 10, और एच आपको कितना मिल जाएगा 10। तो अगर एरिया निकालना है तो two L B plus B H plus H L, यही फार्मूला होता है ना। क्या बोल रहा है, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल है, तो two L B plus B H plus H L formula लगाएंगे। दो गुणे एल की जगह पे बीस गुणे बी की जगह पे दस प्लस बी की जगह पे दस गुणे एच की जगह पे दस प्लस एच की जगह दस गुणे एल, एल की जगह पे बीस, ठीक है। दो बीस दहम दो सौ प्लस दस दहम सौ प्लस बीस दहम दो सौ, ऐसे कर देंगे। दो दो एक तीन दो पाँच सौ, कितना आया, पाँच सौ आया, ठीक है। Two L B plus B H plus H L, अब एल की जगह पे बीस, बी की जगह पे दस प्लस बी एच, मैंने बी की जगह पे दस लिखा, एच की जगह पे दस लिखा, और एच एल, एच की जगह पे दस और एल की जगह पे बीस लिखा, ठीक है। अब पाँच सौ आया तो पाँच सौ का दो गुना करेंगे तो एक हज़ार सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। कितना आएगा, एक हज़ार सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी ऑप्शन बी आपका सही होगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला प्रश्न है द्विघात समीकरण का विविक्तकर क्या होगा। देखिए द्विघात समीकरण क्या दिया गया है आपको, three x square mine plus four x minus five equal to zero, इसका हमें विविक्तकर निकालना है। तो यहाँ पे देखें तो ए बराबर क्या है, तीन है, बी बराबर क्या है, चार है, सी बराबर क्या है, माइनस का पाँच दिया गया है। अब विविक्त कर का फार्मूला होता है B square minus four A C, यही होता है ना। तो देखिए बी स्क्वायर की जगह पे चार का स्क्वायर यानी सोलह माइनस चार गुणे ए की जगह पे तीन गुणे सी की जगह पे माइनस का पाँच, ठीक है। सोलह माइनस माइनस का गुणा प्लस चार तीन बारह पंचे साठ, अब साठ दस सत्तर छः छिहत्तर, कितना आया B square minus four A C का मान छिहत्तर, यानी विविक्त कर कौन सा सही है, ऑप्शन बा सही है। अब देखिए छठवां प्रश्न है आपके सामने, समीकरण x माइनस पाँच और x प्लस पाँच इक्वल टू पचपन का हल क्या होगा? X माइनस पाँच एक्स प्लस पाँच इक्वल टू पचपन। चलो भाई देखिए ये a माइनस बी और a प्लस बी, तो a माइनस बी और a प्लस बी का फार्मूला क्या होता है? A square minus B square, है ना, a प्लस बी और a माइनस बी। तो ये लेफ्ट हैंड साइड में यही फार्मूला लगेगा। तो ए स्क्वायर यानी एक्स का स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर यानी पाँच का स्क्वायर इक्वल में क्या होगा? पचपन होगा। ठीक है, देखिएगा x square minus B square यानी कि <coughs> अब एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस इक्वल में क्या हो गया? पचपन। अब इसको उधर भेज देते हैं तो एक्स स्क्वायर पचपन में प्लस पच्चीस हो जाएगा, पचपन प्लस पच्चीस हो जाएगा। अब एक्स स्क्वायर आपको कितना मिलेगा? पाँच पाँच दस की जीरो हासिल एक पाँच दो सात एक आठ, इतना आपको मिल जाएगा। ठीक है, अब x इक्वल टू अस्सी का अंडर रूट। अब यहाँ पे देखेंगे अस्सी तो कहीं दिया नहीं है, अस्सी नहीं दिया है तो एक बार अस्सी को तोड़ के देखते हैं क्या आएगा। अस्सी को तोड़ते हैं दो से चालीस बार में और दो से बीस बार में, दो से दस बार में, दो से पाँच बार में, पाँच से एक बार में जोड़ा बना लेते हैं। दो दूना चार, चार अंडर रूट फाइव। यहाँ पे तो कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा है दोस्तों, कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा है, तो मुझे इस प्रश्न में कोई डाउट लग रहा है। बाकी आप लोग हल कीजिएगा, देखिए आप, आपका आ रहा है कि नहीं आ रहा है आंसर। मुझे तो भाई इस प्रश्न में दिक्कत लग रही है, प्रश्न कहीं ना कहीं पे गलत है। चलिए अब देखते हैं अगला सातवां प्रश्न है आप सभी के सामने, इसको देखते हैं कैसे हल करना है। यहाँ पे बोल रखा है सवाल में y का मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए बिंदु P यानी दो कामा तीन और Q यानी दस कामा y के बीच की दूरी कितनी है, दस मात्रक। देखिएगा मैं कॉपी में लगाता हूँ। P बिंदु दिया गया है दो कामा माइनस तीन और Q बिंदु दिया गया है दस कामा वाई और दोनों के बीच की दूरी कितनी दी गई है, दस मात्रक। ठीक है, कैसे हल करेंगे देखिएगा, समझिएगा। दूरी सूत्र का फार्मूला होता है P Q equal to X two minus X one का whole of square plus Y two minus Y one का होल ऑफ स्क्वायर और दोनों का अंडर रूट, ऐसे ही तो होता है। तो पी क्यू की जगह पे क्या लिख दिए, दस, दस इक्वल टू एक्स टू माने दस, तो दस में से एक्स वन माने दो गए, दस में से दो गए, इसका square plus Y two, Y two है वाई, तो वाई में से वाई वन यानी तीन गए तो ये प्लस का तीन हो जाएगा स्क्वायर और दोनों का अंडर रूट। ठीक है, अब इस अंडर रूट का इधर भेज देंगे तो ये वर्ग में बदल जाएगा यानी सौ हो जाएगा, बराबर दस में से दो गए आठ का स्क्वायर प्लस वाई प्लस तीन का होल ऑफ स्क्वायर, इतना हो गया। अब इस आठ का स्क्वायर करेंगे चौंसठ आएगा, इधर भेज देंगे तो माइनस में आ जाएगा, सौ माइनस चौंसठ इक्वल टू इसको सूत्र लगा लीजिए, वाई स्क्वायर प्लस नौ प्लस टू गुणे तीन गुणे वाई, यानी A square plus B square plus two A B का फार्मूला मैंने लगा दिया है। अब इसके बाद देखिएगा यहाँ पे दस में से चार गए, छः बचे, नौ में से छः गए तीन, छत्तीस equal to Y square plus नौ प्लस द्वितीयांश छः वाई हो गया। ठीक है, अब देखिएगा आगे क्या होता है, इसको इधर भेज देते हैं तो ये हो जाएगा छत्तीस माइनस नौ equal to y square plus छः वाई। अब छत्तीस में से नौ घटेगा कितना आएगा, सोलह में से नौ गए सात, सत्ताईस आएगा और equal to y square plus six y. ठीक है, अब इस सत्ताईस को उधर ले लेते हैं, गुणनखंड करना पड़ेगा तो आपको मिलेगा y square plus six y minus का सत्ताईस, ये हो गया। इक्वल में आप जीरो लिख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिएगा इसका आप गुणनखंड कर लेंगे, गुणनखंड करेंगे कैसे आएगा, यहाँ पे साइड में कर लेते हैं। तो वाई स्क्वायर प्लस छः वाई माइनस में सत्ताईस, तो वाई स्क्वायर इसको नौ वाई माइनस तीन वाई में तोड़ लेते हैं, नौ त्रिक सत्ताईस, नौ में तीन गए छः वाई आ जाएगा माइनस में सत्ताईस। तो यहाँ से वाई कामन लेंगे तो वाई प्लस नौ बचेगा और यहाँ से तीन कामन लेंगे तो वाई प्लस नौ बचेगा, यही तो बचेगा ना, हाँ यही बचेगा। अब y प्लस नौ एक कोष्ठक में ले लेते हैं और y माइनस तीन दूसरे कोष्ठक में इक्वल टू जीरो, तो y प्लस नौ इक्वल टू जीरो मतलब तो y बराबर माइनस का नौ एक आंसर, और दूसरा y माइनस तीन इक्वल टू जीरो यानी y बराबर तीन। तो एक आंसर हो गया माइनस का नौ और एक आंसर हो गया माइनस, एक आंसर हो गया तीन, तो माइनस का नौ और तीन, ऑप्शन बा आपका करेक्ट है। चलते हैं अगले सवाल पर। अब देखिए दोस्तों आठवां सवाल क्या कहता है, बिंदुओं पाँच कामा जीरो और माइनस बारह कामा जीरो के बीच की दूरी सत्रह है, ये कथन सत्य है कि असत्य है, तो इसकी जांच करते हैं। देखिए जांच करने के लिए हम क्या करेंगे, दूरी सूत्र का फार्मूला लगा लेंगे, तो पाँच माइनस बारह यानी प्लस बारह हो जाएगा का whole of square plus zero minus zero का होल ऑफ स्क्वायर करते हैं। देखिए बराबर में क्या होगा और इस पूरे का अंडर रूट करना पड़ेगा, है ना। देखिए पाँच बारह सत्रह हो गया, सत्रह का वर्ग और अंडर रूट सत्रह सत्रह में दो सौ नवासी का अंडर रूट करेंगे तो आपको सत्रह मिल जाएगा। दूरी सत्रह है, ये कथन एकदम सत्य है, ठीक है, एकदम सत्य है, कोई दिक्कत नहीं है, हंड्रेड परसेंट कथन सत्य है। चलिए आगे देखते हैं। यक्स बराबर एक समीकरण इसका एक हल है, हल है कि नहीं है ये चीज़ हमें जांच करना है, तो इसको वेरीफाई कर लेते हैं। देखिए इस समीकरण में two x square minus five x plus three equal to zero, इसमें x की जगह पे एक रख देते हैं। अगर सत्यापित हो गया तो इसका मतलब आंसर है और सत्यापित नहीं हुआ तो इसका मतलब आंसर नहीं है। तो दो गुणे एक्स की जगह पे एक लिखेंगे माइनस पाँच गुणे एक्स की जगह पे एक लिखेंगे प्लस तीन इक्वल टू जीरो आना चाहिए। दो एक कम दो, माइनस पाँच प्लस तीन। देखिए अब ये दो और तीन जुड़ के पाँच हो गए, पाँच में से पाँच गए जीरो, तो कथन एकदम सत्य है, ठीक है, ये भी सत्य है। अगला देखिए, देखिए बिंदुओं तीन कामा चार की वाई अक्ष से दूरी है। देखिए ये वाई अक्ष है, ये एक्स अक्ष है, ठीक है। अब तीन कामा चार को अगर हमें दर्शाना है तो तीन बिंदु इधर से लेंगे और चार बिंदु इधर से लेंगे, लेंगे तो कहीं यहाँ पे आएगा। तो पूछ रहा है ये तीन कामा चार है, अब पूछ रहा है इसकी वाई अक्ष से दूरी कितनी है, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है, नीचे तक देखो ये चार है, ठीक है। क्या आएगा आंसर, चार आएगा, यानी चार इकाई इसका करेक्ट है, ऑप्शन सा आपका एकदम सही है। ग्यारहवां क्वेश्चन देखिएगा आप सभी के सामने है, बोल रहा है बिंदुओं माइनस दो कामा छः और माइनस दो कामा दस को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। तो मध्य बिंदु के निर्देशांक होते हैं x one plus x two upon two comma y one plus y two upon two. तो देखिए माइनस दो और इसको जोड़ेंगे तो माइनस का दो बटे दो कामा छः प्लस छः प्लस दस अपान दो, ये हमने सूत्र लगा दिया मध्य बिंदु के निर्देशांक। तो माइनस चार बटे दो कामा सोलह बटे दो, दो दूनी चार माइनस दो और दो अट्ठे सोलह, कितना आएगा माइनस दो कामा आठ, ऑप्शन सा आपका सही है। अब देखिए बारहवां प्रश्न है आप सभी के सामने, बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बोल रहा है एक चालीस सेंटीमीटर ऊंचाई वाली बाल्टी के वृत्तीय सिरों की त्रिज्याएं पैंतीस सेंटीमीटर तथा चौदह सेंटीमीटर हैं, तो पानी का आयतन क्या होगा। एक शंकु के छिन्नक की तरह वो हो जाएगी बाल्टी जो है, और उसमें हम शंकु के छिन्नक का आयतन लगाएंगे one by three pi h कोष्ठक में आर का square plus R R plus R का स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए वन बाई थ्री गुणे पाई गुणे एच की जगह पे आपको चालीस लिख देना है, चालीस लिख देंगे, आर स्क्वायर में पैंतीस का स्क्वायर लिख देंगे, प्लस कैपिटल आर की जगह पे पैंतीस, स्मॉल are की जगह पे चौदह प्लस स्मॉल are का स्क्वायर यानी चौदह का स्क्वायर। इसको पूरा हल कर लेंगे, वन बाई थ्री गुणे पाई की जगह पे बाईस बटे सात गुणे चालीस, अंदर पैंतीस का वर्ग कर लेंगे और पैंतीस गुणे चौदह कर लेंगे, पैंतीस गुणे चौदह और चौदह का एक सौ छियानवे। चलिए इसको मैं पूरा कर लेता हूँ, टाइम वेस्टिंग नहीं करेंगे, पूरा मैं इसको हल करके आपको आंसर बताता हूँ। तो जब आप इसको पूरा हल कर लेंगे तो आपको आंसर मिलेगा अस्सी, आठ सौ अस्सी, यानी कह लो अस्सी हज़ार अस्सी। और ये क्या चल रहा है सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर क्यूब, पानी का आयतन है ना, पानी का आयतन है, तो ये आपका आंसर आएगा। आप गुणा करके चेक कर सकते हो, स्क्रीनशॉट रोक के वीडियो को यहीं पे रोक के गुणा कर लीजिए। ऑप्शन बा आपका करेक्ट है, ठीक है। फालतू टाइम वेस्टिंग नहीं करेंगे, नहीं बहुत ज़्यादा वीडियो लंबी हो जाएगी। गुणा आप कर सकते हो, कैसे करना है वो चीज़ मैंने आपको बता दिया है। यहाँ पे देखिएगा इसमें पूछ रहा है बहुलक क्या है, तो ये देखो कौन सी संख्या सबसे ज़्यादा बार आई हुई है, है ना। तो यहाँ पे देखें तो अड़तीस एक बार आया, दूसरी बार आया, तीसरी बार आया, चौथी बार अड़तीस, चार बार आया। उन्नीस को देखो एक बार आया और दो बार आया, चलो ठीक। पच्चीस को देखो एक बार आया, दो बार आया, तीन बार आया। छत्तीस को देखो एक बार आया, और उसके बाद कभी नहीं आया। तो इसका बहुलक क्या हो गया? अड़तीस हो गया। जो ज़्यादा बार आएगा वही बहुलक है, ठीक है। देखिए संख्या 144 के अभाज्य गुणनखंड में अभाज्य गुणनखंडों की घातों का योग क्या है? तो 144 को सबसे पहले काटेंगे, देखिए काटेंगे तो ये बहत्तर आ जाएगा, और फिर से काटेंगे तो छत्तीस आएगा, फिर से काटेंगे अठारह आएगा, फिर से काटेंगे नौ आएगा, फिर से काटेंगे तीन आएगा, फिर से काटेंगे एक आएगा, ठीक है। देखिए इसको क्या लिख सकते हैं, दो की पावर चार गुणे तीन की पावर दो। अब घातों का योग कितना होगा, चार और दो को जोड़ो छः आएगा, घातों का योग कितना आएगा, छः आएगा। अब देखिए पंद्रहवां कह रहा है निम्न में से कौन सा सह अभाज्य संख्याओं का युग्म है। तो सह अभाज्य पहचानने के लिए आपको ये ध्यान देना है, जिन दो संख्याओं का एच सी एफ जो है वो एक आएगा वो सह अभाज्य संख्याओं का युग्म होगा, यानी जिनका मासा हमें एक मिलता है वो सह अभाज्य संख्याएं होती हैं। तो चौदह और पैंतीस का चलिए पहले निकालते हैं। तो हम छोटी वाली संख्या से बड़ी वाली संख्या में भाग दे देंगे, हमें मासा निकालने का तरीका है। चौदह दूनी अट्ठाईस, पंद्रह में से आठ गए सात, अब सात से चौदह में भाग देंगे, सात दूनी चौदह, तो एच सी एफ आपको मिल गया सात, यानी पहला तो हो ही नहीं सकता। दूसरा निकालो, अब अठारह से हम पच्चीस में भाग देंगे, अठारह एक कम अठारह, पच्चीस में से अठारह गए सात, अब सात से अठारह में भाग देंगे, सात दूनी चौदह, अठारह में से चौदह गए चार, अब चार से सात में भाग देंगे, चार एक कम चार, सात में से चार गए तीन, अब तीन से चार में भाग देंगे, तीन एक कम तीन एक कम तीन, चार में से तीन गए एक, अब एक से तीन में भाग देंगे, एक तिक्के तीन, तो आपको एच सी एफ मिल गया एक। तो अठारह और पच्चीस का मासा आप किसी दूसरे विधि से भी लगा सकते हैं। आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बा। अब हमें आंसर मिल गया तो बाकी को हमें चेक करने की ज़रूरत नहीं है। आप किसी दूसरे तरीके से भी लगा सकते हैं, मैंने भाग विधि से मासा निकाला है, ठीक है, मुझे ये ज़्यादा आसान लगता है। अब देखिए सोलहवां प्रश्न है आप सभी के सामने, इसको भी चलिए कॉपी में इधर हल करेंगे साइड में। बोल रहा है वन माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस, one minus tan square forty five degree बटे one plus tan square forty five degree की वैल्यू क्या है। देखिएगा टेन पैंतालीस बराबर वन होता है, सब लोग जानते हैं, तो वन माइनस टेन पैंतालीस की जगह पे वन का स्क्वायर लिख दो बटे वन प्लस टेन पैंतालीस की जगह पे वन का स्क्वायर लिख दो, ठीक है। One minus one upon one plus one, तो वन में से वन गए जीरो अपान दो आ जाएगा, तो कितना आया जीरो। अब ये जीरो किसके बराबर है, चलो देखते हैं। यहाँ पे देखिएगा कॉस नब्बे की वैल्यू क्या होती है, देखिए साइन नब्बे बराबर एक होता है तो कॉस नब्बे बराबर क्या होगा, जीरो होगा। तो आपका कौन सा ऑप्शन सही हो गया, पहला वाला। दूसरा देखो साइन नब्बे बराबर एक है तो ये गलत हो गया। उसके बाद टेन नब्बे बराबर अपरिभाषित तो ये भी गलत हो गया। साइन पैंतालीस बराबर एक बटे अंडर रूट टू होता है तो ये भी गलत हो गया। पहला ऑप्शन आपका एकदम <coughs> करेक्ट है। देखिए सत्रहवां क्वेश्चन है, दी गई संख्याओं में अभाज्य संख्या होगी, तो कौन सी होगी? दो होगी अभाज्य संख्या, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न पे। देखिए अठारहवां क्वेश्चन है आप सभी के सामने, समीकरण x माइनस टू वाई बराबर दो का कौन सा एक हल हो सकता है? तो हल वही होगा जो इसको संतुष्ट कर देगा। तो समीकरण है आप सभी के सामने x minus two y, x minus two y equal to two. अब वैल्यूज को हम इसमें रखेंगे, जो संतुष्ट कर देगा वही आंसर है। x की जगह पे छः, वाई की जगह पे दो रखो, छः रख दिया माइनस दो गुणे वाई की जगह पे दो रख दिया, छः माइनस दो दूनी चार बराबर में दो, छः में चार गए दो, तो दो बराबर दो, तो पहला वाला ही सेटिस्फाई हो गया, यानी पहला आंसर आपका करेक्ट है। दूसरा चेक कर लो कर रहा है कि नहीं, x की जगह पे चार लिख दो माइनस दो गुणे y की जगह पे लिखना है आपको चार, तो चार लिख दिए बराबर में दो, चार माइनस चार दूनी आठ, आठ में चार गए माइनस का चार बराबर दो के नहीं आ रहा है, यानी ये नहीं हो सकता। ऐसे ही कोई नहीं आएगा, आपको चेक करना है चेक कर सकते हो। जब आंसर हमें मिल गया है तो फालतू में टाइम नहीं वेस्ट करना है। उन्नीसवां देखिए यहाँ पे बोल रहा है बहुलक क्या है, तो यहाँ पे देखिए कौन सबसे ज़्यादा बार आया है, बारह एक बार आया, दो बार आया, बीस को देखो एक बार आया है, इक्कीस को देखो एक बार, दो बार, उसके बाद देखो उनतीस को एक बार, दो बार, तीन बार और एक चौथी बार, तो बहुलक कौन आया, उनतीस आया, ठीक है। अब इसमें बोल रहा है ये एक भाज्य संख्या है कि नहीं है, तो पूरे का गुणा करके देख लेंगे। अगर लास्ट में कोई सम संख्या आती है तो इसका मतलब वो एक भाज्य संख्या है, और ये एक भाज्य संख्या है, मैंने गुणा करके देख लिया है, तो ये सत्य है, आपका ऑप्शन आ एकदम करेक्ट है। चलिए अब आगे एक प्रश्न देखते हैं, खंड बा वर्णनात्मक प्रश्न है, इन्हीं पांच खंडों को हल कीजिएगा, दस अंक का है। आप लोग कहेंगे तो मैं पार्ट टू को भी हल करा दूंगा, हालांकि मैं इस वीडियो में इसको हल नहीं कराऊंगा, अन्यथा वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी, दो तीन घंटे लग जाएंगे इसको हल करने में। कॉस स्क्वायर सड़सठ डिग्री माइनस साइन स्क्वायर तेईस डिग्री का मान ज्ञात करना है। खा नंबर सिद्ध कीजिए कि दो प्लस अंडर रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है। तीसरा, दो समरूप त्रिभुजों की ऊंचाई क्रमशः तीन सेंटीमीटर चार सेंटीमीटर है, तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। क्वेश्चन बहुत सरल है दोस्तों। दो संख्याओं का अंतर छब्बीस है और एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, तो संख्याएं ज्ञात करना है। Tan one degree, tan two degree, tan three degree से टेन पैंतालीस और टेन नवासी तक का मान आपको निकालना है। चार नंबर, एक सड़क जिसकी चौड़ाई सात मीटर है जो कि एक वृत्त के चारों ओर बनाई गई है, यदि वृत्त की परिधि तीन सौ बावन सेंटीमीटर है तब सड़क का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। दूसरा प्रश्न है कि इन्हीं तीन खंडों को हल कीजिए। बारहवां प्रश्न बारह नंबर का है। देखिए एक त्रिभुज एबीसी में कोण सी बराबर तीन, कोण बी बराबर दो और कोष्ठक में कोण ए प्लस कोण बी, तो त्रिभुज के तीनों कोण आपको ज्ञात करने हैं। ख नंबर सवाल है, दो अंकों की एक संख्या के अंकों का योग नौ है, संख्या के अंकों को परस्पर बदलने से प्राप्त दी गई संख्या से सत्ताईस अधिक हो जाती है, संख्या ज्ञात कीजिए। ग नंबर क्वेश्चन है, दो धन पूर्णांकों के वर्गों का अंतर पैंतालीस है, छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या के चार गुने के बराबर है, तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। ठीक है, अब देखिए आगे यहाँ पे दिया गया है समीकरण x square minus seven x plus बारह बराबर जीरो के मूलों के व्युत्क्रमों का योगफल ज्ञात कीजिए। पहले मूल निकालिए, फिर उनका व्युत्क्रम निकालिए, फिर उनको जोड़िए। ये भी देखिए तीसरा प्रश्न, किन्हीं तीन खंडों को हल करना है। द्विघात समीकरण ज्ञात कीजिए जिसके मूल तीन और एक बटे तीन है। एक मीनार के शिखर से 50 मीटर ऊंचे मकान की छत तथा आधार के अवनमन कोण क्रमशः 30 डिग्री और 60 डिग्री है, तो मीनार की ऊंचाई ज्ञात करना है। तीसरे का ग नंबर प्रश्न है, एक धातु घनाभ की बीमाएं 100 सेंटीमीटर, 80 सेंटीमीटर और चौंसठ सेंटीमीटर है, इसे पिघलाकर एक घन बनाया गया तो घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। घ नंबर प्रश्न, निम्नलिखित बारंबारता सारणी से माध्यिका ज्ञात करना है। आपको वर्ग अंतराल दिए गए हैं, बारंबारता दी गई है, बस आपको माध्यिका निकालना है। चौथा, किसी एक खंड को हल कीजिए। एक आयताकार जिसकी लंबाई चौड़ाई से चार मीटर अधिक है का अर्ध परिमाप छत्तीस मीटर है, ग्राफी विधि से बाघ की बीमाएं आपको ज्ञात करना है। चौथे कक्षा नंबर दो क्रमागत धन सम संख्याओं के योग वर्गों का योग दो सौ चवालीस है, संख्याएं ज्ञात कीजिए। बहुत सिंपल सिंपल सवाल है दोस्तों, आप कहेंगे तो इस पर डिटेल्ड वीडियो आएगी और इसका पार्ट टू में हल कराऊंगा। देखिए पांचवा, किसी एक खंड को हल कीजिए। दस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त की एक जीवा वृत्त के केंद्र पर नब्बे डिग्री का कोण बनाती है, तो लघु वृत्त खंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ख नंबर, ए बी सी में यदि भुजा ए डी जो है वो बी सी पर लंब है और ए डी का स्क्वायर जो है वो बी सी गुणे सी डी है, तो सिद्ध कीजिए कि ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है। ये आपका त्रिभुज चैप्टर का सवाल हो गया और यहाँ से पूरा पेपर फिनिश हुआ। और इसको आपको हल करना है तो इसकी पीडीएफ आपको Telegram channel learn with Rp पे मिल जाएगी। यदि अभी तक आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किए हैं तो कर लीजिए, वहाँ पे सभी पेपर मैं पीडीएफ फॉर्म में दे देता हूँ। यदि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, दोस्तों के पास शेयर करें। मिलेंगे आप सभी के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।